दीपावली और Chhath Puja में वापस अपने गांव अपने घर पर आने के लिए रेलवे की तरफ से बिहार के लिए विशेष तौर पर 60 स्पेशल ट्रेनों का परिचालन किया जा रहा है। अब 60 स्पेशल ट्रेनों में से हम आपको कुछ उन चुनिंदा ट्रेनों का दिनांक और उस दिन को कितने बजे वह ट्रेन खुलेगी और किस रेलवे स्टेशन से उसके बारे में बताएंगे और किस किस तारीख को वो ट्रेन आएगी इसके बारे में बताएंगे कि आपको वो ट्रेन कैसे मिल पाएगी और कैसे आप रेलवे स्टेशन पर जाकर छठ और दीपावली के अवसर पर अपने गांव अपने घर पर वापस आ सकते हैं। आगे आपको हम ट्रेनों के बारे में बताएंगे, लेकिन उससे पहले हमारा परिचय। अब नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। यह वीडियो सेविका ज्वेलर्स के द्वारा प्रायोजित है। सेविका ज्वेलर्स बोरिंग रोड में स्थित आपकी अपनी ज्वेलरी की दुकान। अब इसका ऐप भी आ चुका है। आप प्ले स्टोर पर या आईफोन के स्टोर पर जाकर इसको डाउनलोड कर सकते हैं और वहां पर आपको गहनों का लेटेस्ट कलेक्शन दिखेगा। आप ऑनलाइन खरीदारी भी कर सकते हैं और इन सबके अलावा आप एसआईपी के जरिए, इस ऐप के जरिए इन्वेस्टमेंट भी कर सकते हैं। तो अभी प्ले स्टोर पर या आईफोन स्टोर पर जाइए, वहां पर जाकर इस ऐप को डाउनलोड कीजिए और ऐप को डाउनलोड करेंगे तो आपको तमाम वो सुविधाएं मिलेंगी, मतलब कि ऑनलाइन खरीदारी, नए गहनों का कलेक्शन देख सकते हैं आप, उससे गहनों को पसंद कर सकते हैं। अब हम वापस आते हैं अपने खबर पर। सबसे पहले जो छठ और दीपावली पर ट्रेन चलेगी, तो एक train Patna Anand Vihar terminal special train इसका नाम है। अब वो एक नवंबर को आनंद विहार टर्मिनल दिल्ली से, जो दिल्ली में आनंद विहार टर्मिनल है, वहां से ग्यारह बज के चालीस मिनट पर दिन में खुलेगी। आप इस समय को याद कर लीजिए। और कल यह ट्रेन ग्यारह बज के चालीस मिनट पर आनंद विहार टर्मिनल से खुलेगी। कहां के लिए? तो पटना आने के लिए, बिहार आने के लिए। और अगर आपको आना है तो कल इस ट्रेन को पकड़कर आप अपने बिहार, अपने घर पर वापस आ सकते हैं। अब इसके बाद एक और ट्रेन है जिसका नाम है Anand Vihar terminal Patna special train. अब यह ट्रेन जो स्पेशल विशेष तौर पर चलाई जा रही है उसका तारीख याद करिए, दस तारीख, ग्यारह तारीख, तेरह तारीख, चौदह तारीख और सोलह तारीख को ग्यारह बज के पचपन मिनट रात को यह ट्रेन खुलेगी और यह ट्रेन भी आनंद विहार टर्मिनल से चलकर पटना आएगी। इस ट्रेन के जरिए भी आप आ सकते हैं, लेकिन यह ट्रेन रात को ग्यारह बज के पचपन मिनट पर खुलेगी। और तारीखों को एक बार हम फिर दोहरा देते हैं कि दस तारीख, ग्यारह तारीख, तेरह तारीख, चौदह तारीख और सोलह तारीख को।
अब इसके बाद एक और ट्रेन जो नई दिल्ली सहरसा स्पेशल ट्रेन है, यह ट्रेन किस किस तारीख को चलेगी? तो 10 तारीख, 11 तारीख, 13 तारीख, 14 तारीख और 16 तारीख कहां से चलेगी? तो यह ट्रेन नई दिल्ली रेलवे स्टेशन से, यहां पर ध्यान दीजिएगा कि नई दिल्ली के आनंद विहार टर्मिनल रेलवे स्टेशन से नहीं, बल्कि नई दिल्ली रेलवे स्टेशन से दिन में तीन बज के तीस मिनट पर खुलेगी। छपरा, समस्तीपुर, मुजफ्फरपुर, बेगूसराय होते हुए यह ट्रेन सहरसा जाएगी और इसी रूट के जरिए वो नई दिल्ली से सहरसा आएगी। हमने आपको तीन अलग-अलग ट्रेनों के बारे में बताया। वो तीन ट्रेनें जो आपको दिल्ली से लेकर बिहार वापस आएंगी, जो आपको दिल्ली से दीपावली और छठ में, दीपावली और छठ महापर्व मनाने के लिए आपको नई दिल्ली से लेकर बिहार तक पहुंचाएंगी, उन ट्रेनों के बारे में। एक ट्रेन जो कल दिन में ग्यारह बज के चालीस मिनट पर आनंद विहार टर्मिनल से चलेगी और पटना में अगले दिन पांच बजे सुबह में आपको पहुंचा देगी, जिसका नाम Patna Anand Vihar terminal special train है। बताया गया है रेलवे की तरफ से कि 60 विशेष तौर पर ट्रेनें केवल बिहार के लिए चलाई गई हैं, जो छठ महापर्व और दीपावली के दौरान 900 फेरे लगाएंगी, मतलब कि 900 बार वो ट्रेनें आएंगी और जाएंगी। नई दिल्ली से तमाम अलग-अलग शहरों से बिहार आएंगी और बिहार से फिर वापस महानगरों में जाएंगी। अब आगे और स्पेशल ट्रेनों के बारे में जो भी जानकारी, जो भी अपडेट आएगा, सब कुछ हम आप तक पहुंचाएंगे। तमाम खबरों के लिए हमारे साथ बने रहिएगा। फिलहाल हमने आपको तीन ट्रेनों के बारे में बताया है। आपकी इस पर क्या राय है कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। कैमरे के विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।